जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं करवा चौथ के विषय में, करवा चौथ के व्रत की सही विधि। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाइल ऐप क्रेजी इंडिया को गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड करके भी हमारी सभी वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फ़ायदा उठा सकते हैं। अब बात करते हैं करवा चौथ के व्रत की सही विधि। हिंदू सनातन पद्धति में करवा चौथ सुहागनियों का महत्वपूर्ण त्यौहार माना गया है। इस पर्व पर महिलाएं हाथों में मेहंदी रचाकर, चूड़ी पहनकर वह सोलह श्रृंगार कर अपने पति की पूजा का व्रत का करती हैं। यह व्रत हर साल आता है, लेकिन सही विधि से न करने की वजह से इसका फल नहीं प्राप्त हो पाता। सुहागिन महिलाओं के लिए यह दिन काफ़ी अहम है, क्योंकि यह व्रत पति की लंबी आयु और घर के कल्याण के लिए रखती है। करवा चौथ का व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। यह व्रत केवल शादीशुदा महिलाओं के लिए ही होता है। अक्सर महिलाएं अपनी माँ या फिर अपनी सास से करवा चौथ करने की विधि सीखती हैं, लेकिन अगर आप अपने घर से दूर रहती हैं और यह व्रत करना चाहती हैं तो इसकी विधि जाननी जरूरी है। आइए जानते हैं करवा चौथ के व्रत की सही विधि कि आप कैसे मनाएं करवा चौथ के व्रत विधि। पहले सूर्योदय से पहले स्नान करके व्रत रखने का संकल्प लें और सास द्वारा भेजी गई सरगी खाएं। सरगी में मिठाई, फल, सेवई, पूड़ी और साज श्रृंगार का सामान दिया जाता है। सरगी में प्याज और लहसुन से बना भोजन न खाएं। दूसरा, सरगी करने के बाद करवा चौथ का निर्जल व्रत शुरू हो जाता है। माँ पार्वती, महादेव शिव व गणेश जी का ध्यान पूरे दिन अपने मन में करती रहें। तीसरा, दीवार पर गेरू से फलक बनाकर पिसे चावलों के घोल से करवा चित्रित करें। इस चित्रित करने की कला को करवा धरना कहा जाता है, जो कि बड़ी पुरानी परंपरा है। फोर्थ, आठ पूरियों की अठावरी बनाएं, हलवा बनाएं, पक्के पकवान बनाएं। फिफ्थ, फिर पीली मिट्टी से माँ गौरी और गणेश जी का स्वरूप बनाएं। माँ गौरी की गोद में गणेश जी का स्वरूप बिठाएं। इन स्वरूपों की पूजा संध्या काल के समय पूजा करने के काम आती है। सिक्स, माता गौरी को लकड़ी के सिंहासन पर विराजें और उन्हें लाल रंग की चुनरी पहनाकर अन्य सुहाग श्रृंगार सामग्री अर्पित करें। फिर उनके सामने जल से भरा कलश रखें। सात, वायना यानी कि भेंट देने के लिए मिट्टी का टोंटीदार करवा लें। गेहूं और ढक्कन में शक्कर का बूरा भर दें। उसके ऊपर दक्षिणी दक्षिणा रखें, यानी कि कुछ पैसे। रोली से करवे पर स्वास्तिक बनाएं। एट्थ, गौरी गणेश के स्वरूपों की पूजा करें। इस मंत्र का जाप करें। नमः शिवाय सर्वाणाय सौभाग्यम संतति शुभाम प्रयच्छ भक्ति युक्तानाम नारीणाम हरवलंबे। ज़्यादातर महिलाएं अपने परिवार में प्रचलित प्रथा के अनुसार ही पूजा करती हैं। हर क्षेत्र के अनुसार पूजा करने का विधान और कथा अलग-अलग है, इसलिए कथा में काफ़ी ज़्यादा अंतर पाया गया है। नाइन, अब करवा चौथ की कथा कहनी या फिर सुननी चाहिए। कथा सुनने के बाद आपको अपने घर के सभी वरिष्ठ लोगों का चरण स्पर्श कर लेना चाहिए। रात्रि के रात्रि के समय छलनी के प्रयोग से चंद्र दर्शन करें, उसे अर्घ्य प्रदान करें। फिर पति के पैरों को छूते हुए उनका आशीर्वाद लें। फिर पतिदेव को प्रसाद दें, कर भोजन करवाएं और बाद में खुद भी करें। तो दोस्तों, आप भी इस विधि का उपयोग करके करवा चौथ की यह सही व्रत की सही विधि है। आप भी इस विधि का प्रयोग करें करवा चौथ को करने के लिए और इसके पूर्ण फल को प्राप्त करें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो करवा चौथ के व्रत की सही विधि। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Asardar Totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।